समाजवादी पार्टी से विधायक Zahid Beg साहब हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सर, जिस तरह से सदन में देखने को मिला, परसों तूतू मैं हुई, काफी जो भाषा का स्तर था दोनों पार्टी के नेताओं का नीचा रहा है, क्या कहेंगे आप जिस तरह से भाषा का प्रयोग हो रहा है सदन में?
देखिए, सबसे पहले तो मैं निंदा करता हूं कि जिस महापुरुष को इनकी केंद्र सरकार ने सम्मानित किया हो, उसको UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री अपमानित करने का काम कर रहे हैं। ये सवाल जनता के बीच में है। दूसरा ये है कि जो उन्होंने कहा सदन को गुमराह किया, UTTAR PRADESH देश की जनता को गुमराह किया कि आयोग एसडीएम की छियालीस सीटें थी, उधर छप्पन लोगों को एक विशेष जात को भर्ती किया गया। मैं जानना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, मुख्यमंत्री जी कौन से किताब में पढ़ के आए हैं, कौन से स्कूल में पढ़ के आए हैं कि छियालीस पद निकली, छप्पन लोग विशेष जात के लोग हैं। इसके बारे में जनता जानना चाहती है, प्रदेश देश जानना चाहता है।
प्रदेश जानना चाहता है, आप कह रहे हैं, आरोप आप लोगों पर बहुत सारे लगाए गए हैं। ये कहा गया है जितना भी UTTAR PRADESH के माफिया हैं सब लोग आप लोग पोषित कर रहे हैं उनको। इलाहाबाद की घटना जो हुई है उसमें भी समाजवादी पार्टी के संरक्षित जो माफिया हैं वो घटना को अंजाम दे रहे हैं।
देखिए, जहाँ तक समाजवादी पार्टी की बात है और माफियाओं की बात है, जिसका नाम उन्होंने लिया वो हमारे पार्टी में बहुजन समाज पार्टी के में है, नंबर एक। नंबर टू, जिस माफिया की बात कर रहे हैं, बरेली के अंदर जो बंद थे, इलाहाबाद का एक व्यापारी को अपहरण करके जेल ले जाया गया इनके संरक्षण में। यही नहीं, जब लोकसभा का चुनाव चल रहा था इलाहाबाद के अंदर, उपचुनाव चल रहा था, उस वक्त आयोग ने, चुनाव आयोग ने एक ही रात में उस जिसको ये माफिया कह रहे हैं उसको इलाहाबाद के अंदर ले आए और फोन के माध्यम से, टेलीफोन के माध्यम से समाजवादी पार्टी लोगों को धमकी देने का काम किया था और चुनाव हराने का काम किया था। वहीं दूसरी तरफ एक, एक विधायक की पत्नी को निर्दोष जेल में डालने का काम कर रहे हैं। ये इनका चरित्र है भारतीय जनता पार्टी के लोगों का।
बातचीत के लिए शुक्रिया। Zahid Beg साहब काफ़ी नाराज़ और खफा नज़र आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उन्होंने साफ तौर पर उन पे जो आ, सवाल उठाए थे उसका उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ने झूठ बात जो है वो सदन में पेश की है। एसडीएम की जो भर्ती हुई है उसमें जितने पद सृजित थे उन्हीं पदों पर भर्ती की गई है। कैमरामैन आशीष के साथ सीमाब नकवी, BHARat SAMACHar, लखनऊ।